आज का जो आपने ये प्रोग्राम रखा इसके क्या उद्देश से रखा है कि पिछले गतवर्शो में बीजेपी सरकार के द्वारा विभिन मुद्दे उठाए गए है परंतु जो मुद्दा जड़ा बहुत महत्पूर्ण है EVM का मुद्दा वो उठाये नहीं किसी ने और उस मुद्दे को बार-बार दबाने का प्रियास किया जा रहा है तो हम लोगों ने लोकतंत्र बचाओ जनान दोलन के माध्यम से इस मुद्दे को फिर से उठाने का प्रियास किया है उसके संबंद में तो मैं बहुत ज़्यादा टिपनी नहीं करूंगा लेकिन हम यो यूवा लोग हैं हम लोगों ने अध्यान किया है बाकाइदा रिसर्च किया है रिसर्च के बाद हम लोग सलकों पर आये हैं और हम इस बात को साबित करने में सक्षम है कि हाँ इवियम को टेंपर किया जा सकता है और इवियम टेंपरिंग ही नहीं इवियम के मामले में और कई मुद्दे चल रहे हैं जैसे आठ अक्टूबर 2013 को सुप्रिम कोर्ट का आधेश आया उन्होंने कहा कि बाई जो 2014 के चुनाव है इनमें वीवी पैट लगाया जाए लेकिन जो चुनाव आयोग था उसने वीवी पैट लगाया ही नहीं अगर वीवी पैट लगाया तो मेगाले में लगाया मिजोरम में जाके लगाया और इधर वीवी पैट ही नहीं लगाया और जब वीवी पैट लगाई नहीं तो हमें पता ही नहीं चला कि हमारी वोट कहते हैं अवहेलना Contempt of Court कहते हैं और Contempt of Court करने के बावजूद भी चुनाव आयोग के पर कोई कारवाई नहीं की गई और उसी तरह से 2017 में जो उत्तापरदेश का चुना हुआ तब भी 147 सीटों पर लगाने का आदेश था और जब 2014 का चुनाव खतम हो गया तो नई मशीने जो खरी दी गई थी आठ लाक नई मशीने उन मशीनों को कबार कह करके बेच दिया गया तो इसका मतलब क्या हुआ उन मशीनों में जो स्टोर वोट थी जो एक सुबूत हो सकता था इस बात का कि मनुवादी सरकार किस तरह से जीत करके आई है वो सुबूत ही मिटा दिया गए और जब गुजरात के चुनाव हुए तो चुनाव होने के बाद ही इनके ट्रक पलट जाते हैं महीने के बीतर बीतर और सारी EVM मशीन तूड जाती है इन्होंने फिर सुबूत खतम कर दिया गए तो हमें ना सिर्व शक तो हम पूर जोर विरोध करते हैं इन तीनों संगठनों का इन पे हमारा भरोसा नहीं रहा है इन तीनों संस्थाव पे भरोसा नहीं रहा है में इस रूप से अगरा आप इसमें बात देखें तो जो पिछले चंद दिनों में नबालिक बेटीयों के पर जो यह द्याचार दुश्करम के जो वारदात हुई है यह मंदिरों में विशेश सुरूप से चाहे वो घटना हरियाना के यमनानगर की रही हो और चाहे वो जम्मू के कठवा की रही हो तो मेरा कहना यह है कि यह एक जगन्य अपराद ही नहीं बलकि एक ऐसी मानसिकता है जो विक्षिप मानसिकता है इसका प्रमाण में इन ही के पुराणों में वेदों में और इन के धर्म गिर लेकिन क्या बार उनके पती मर जाये करते थे तो उन महीलाओं को मंदिर में रहना पड़ता था और मंदिर की देखबाल करनी पड़ती थी और मंदिरों में रहने वाले मोटे मोटे पेट के जो पंडे होते थे इन बच्चियों के साथ अपने संबंद बनाते थे इसका मतलब बलातकारी तो था तो इनके धरम गिरंतों में इनके खून में इनके मानसिक्ता में बलातकार के प्रवर्ति हमेशा से रही है जो आज उजागर हो रही है मैं इसे दुख के साथ कहना चाहता हूं हमारी बेटी का बलातकार मंदिर के अंदर होता रहा और उस मंदिर में बैठे भगवान को भी शरम नहीं आई उस भगवान ने भी एक थपड़ तक ने लगाया बलातकारियों को और अगर बलातकारियों को को मोधी जी ने तो इस बार चमतकार कर दिया दो करोड़ नोकरियों को प्राइवेट कर दिया और जैसे सरकारी स्कूल प्राइवेट हुए तो आप को जानका रहरानी होगी कि अगर एक सरकारी स्कूल में दस अध्यापक काम करते थे तो 45,000 इसकूल में 4,50,000 अध्यापक सरकारी होते लेकिन जैसे ये लाला के नोकर बन गए तैसे ही चार लाख नोकरियों समाप्त हो गई और भविश्या में हमारे लोगों को ये नोकरियों मिलेंगी भी नहीं 479 रेलवे स्टेशन जो है प्राइवेट कर दिये गए और उन पर जो काम करने वाले सरकारी नोकर थे रातो रात लाला के नोकर बन गए और इन रेलवे स्टेशन पर भविश्या में नोकरियों मिलेंगी भी नहीं ते तो जिस तरह से मोदी सरकार इससानों का प्राइवेटाइजेशन निजी करण करती contraire। सर्व समाज लोगों में नोकरियां मिलनी धूर्भर हो जाएंगी हम नोकरियां 200 करोड कहां देंगे ये नोकरियां खानवाली सरकार है अभी आपको पता होगा और कि माने पुर्दान मंत्री जी ने लाल किला भी गिर्वी रख दिया है कितनी बड़ी बेवगुवी है कि लाल किला को गिर्वी रखने ये हमारी देश की धरोहर है और जो हमारी देश की धरोहर है हमारी देश की शान है ये तो उस तरह से हो गया कि किसी मूर्ख ने अपनी मा की लाज को गिरिवे रख दिया हूँ, किसी मूर्ख आदमी ने अपनी मा की इजद को तार-तार कर दिया हूँ, ये मेरी नजर में गधे हैं, बेवगूफ हैं, और लाल केला हमारी शान है, हमारी जान है, आन बान स्वभिमान है, इसके लिए हम अ कौन सा बाहर से आगे थे सब यहीं की पैदाईश हैं तो लाल के ला हमारी शान है यह जो ऐसा कर रहे हैं यह मुर्खता का परिचे दे रहे हैं आपने कहा कि एक दलीट युवा को ना सिर्फ मारा गया बलकि उसके मुह में पेशाब पिलाए गया जब अर्दस्त की गिए उसके साथ दुराचार किया गया तो ऐसी जगंने अपराधों के लिए मनुवादी सरकार के कान भहरे हो जाते हैं उनकी आखें अंधी हो जाती हैं उनके शरीर के एक एक तत्व काम करना बंद कर देता है वो उस तरफ ध्यान नहीं देते क्योंकि अखवार में जब कटिंग में पढ़ता हूं कि दलित महिला का बलातकार करने के बाला निर्वस्तर गुमाया गया दलित महिला का बलातकार करने के पस्चात उसे डायन घुशेत कर दिया गया और दलित दूले की बरात नहीं चड़नी दी गई तो ऐसी घटनाओं पर कोई टिपणी Champions ही नहीं आती सब्सक्राइब को संग्यान लेना चाहिए अब कहा सुप्रीम कोट चला गया जब इस तरह के जगन्य अपराद सोशित प्री दवे कुछले समाज के लोगों के साथ हो रहें उस समय तो कोई भी नहीं बहुत सोच रहा है और अब सुप्रीम कोट यह कहता है कि हम उन लोगों को जो है जो निर्दोश है उन्हें सजा नहीं होने देंगे पर मैं यह कह रहा हूं कि SCST Act का सही इस्तमाल तो आस्तक हुआ ही नहीं हमारी बहन बेटियों के बलातकार होते रहे लेकिन SCST Act के तहट मुकदमा दर्ज नहीं हुआ हमारे भाई को मारा गया पीटा गया कूटा गया पिशाप पिलाया गया घसीटा गया लेकिन SCST Act के मुकदमा दर्ज नहीं हुआ तो मैं कहता हूं कि किस दिशा में जा रहा है यह देश देश को जोड़ने के लिए काम नहीं करी है मनुवादी सरकार यह मनुवादी सरकार देश को तोड़ने का काम करी है और यकीन पिशाप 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 परतिसाद भारत हमें बाबासाब डॉक्टर बीम राव उम्बेटकर का बनायवा सायुधान काम करी है करेगा हमारी सरकार होगी हमारे लोग होंगे और हम अपने दम पे अपने देश को चला लेंगे आगम योजना क्या रहेगी आपके युव्यम को लेके और इस तरीके कि आट्रोसिटी मामने को तोड़ेंगे हम सांसदों के घरों का घहराव करेंगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं परन्तु मैं किसी भी राजन्यतिक पार्टी का नाम लेकर उसके पक्षमे बात इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि ये समाजिक मंच है और इस समाजिक मंच पर हम समाज के लोग इखटे हुए है बिल्कुल निश्चित रोप से आवशकता है और बहुजन समाज में कैई पार्टी आ चुकी है कैई सारी पार्टी है कोई एक पार्टी नहीं है तो मैं बहुजन समाज के लोगों से हा गिन रहे हैं जो टिकट बेच करके अपने घरों में पैसे ले जाते हैं ऐसे नेताओं गा साथ नहें जरूर दें जो दलीतों के लिए सोशित पेड़ी वंच्चित समाज के लोगों के लिए अपना खून तगनियों चावर करने के लिए तैयार हैं ऐसी पार्टी का साथ झाल